नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Cooling Tower के बारे में बात करेंगे। Cooling Tower का Working Principle समझेंगे, Cooling Tower किस Working Principle पर काम करता है। और इस दौरान Cooling Tower का Working Principle समझने के लिए बेसिकली हमें wet bulb temperature का कॉन्सेप्ट समझना होगा। तो wet bulb temperature को भी समझेंगे, डीपली समझेंगे और इसको wet bulb temperature के कॉन्सेप्ट से इसका अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे और फिर समझेंगे कि Cooling Tower कैसे काम करता है। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको लेकर के कंटिन्यूअसली कमेंट आते रहे हैं इस चैनल पे कि Cooling Tower के बारे में बात कीजिए। अभी रिसेंटली मैंने कुछ वीडियो डाला था, उस पर भी लोगों ने कमेंट किया था तो Cooling Tower के बारे में बात कीजिए। तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है, आ, कई बार कमेंट आ रहे हैं तो मैं थोड़ा पढ़ के बना देता हूँ वीडियो। एक्चुअली मैं Cooling Tower में काम नहीं किया हूँ, लेकिन ठीक है पढ़ के बना दूंगा। Cooling Tower कैसे काम करता है मुझे पता ही है, ये सोच के मैं पढ़ना चालू किया। और जब मैं पढ़ना चालू किया तो मुझे पता चला कि Cooling Tower के जो Working Principle है ना, उसके बारे में बहुत Myths है, बहुत गलत गलत अंडरस्टैंडिंग लोगों में है और इनफैक्ट मैं मुझे भी बहुत अच्छे से क्लियर नहीं था। तो इस दौरान मैं मतलब पाँच छः दिन ऐसा हुआ कि मैं इसको समझने की कोशिश करने में एकदम पूरी तरफ से इसी के अंदर डूब गया। दिन रात वही सोच रहा हूँ कैसे काम करे, कैसे काम करे। प्रॉब्लम क्या है कि इंटरनेट पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है ना जो कि सही नहीं है, और इसलिए आदमी कंफ्यूज भी हो जाता है कि यहाँ पे एग्जैक्टली कैसे काम करता है। होता क्या है कि लोग बुक पढ़ के तो बनाते हैं, लेकिन बुक में जो लिखा रहता है उसको पूरा ठीक से समझते नहीं और आर्टिकल लिख देते हैं और वीडियो बना देते हैं और इसलिए गड़बड़ हो जाती है। इसलिए जो लोग वीडियो बना रहे हैं उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि भाई आप कुछ गलत इन्फॉर्मेशन मत दो, क्योंकि ये चीज़ें आगे मैसेज आगे कम्युनिकेट हो जाएगी। तो आपको मैं एक यहाँ पे इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले एक बात बोलता हूँ कि अगर कोई भी टॉपिक है ना जिस पे अगर आपको कोई इंजीनियरिंग के टॉपिक रिलेटेड टॉपिक पढ़ना है तो आपके लिए सबसे अच्छा सोर्स क्या है, स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स। जैसे Cooling Tower के लिए बात किया जाए तो ये मास ट्रांसफर का टॉपिक है और इसके लिए ट्रेबाल जैसी बुक है बहुत अच्छी बुक है, मैककेब बहुत अच्छी बुक है, जिंकॉपलिस बहुत अच्छी बुक है, इसमें गलती होने के चांसेस नहीं है। और नहीं तो Cooling Tower जो बनाती है जो कंपनी, उसके जो आर्टिकल्स होते हैं वो पढ़िए, उसमें एरर नहीं होते क्योंकि वो लोग खुद बनाते हैं, उनको पूरा इसका अंडरस्टैंडिंग रहता है। बाकी जो नेट पे अवेलेबल है ना उसमें बहुत सारी गलतियां रहती हैं। Cooling Tower को समझते हुए मैंने ऐसे ऐसे पॉइंट्स को अंडरस्टैंड किया जिसको सोच के मैं आश्चर्यचकित रह गया। आप भी पढ़ोगे तो बोलोगे क्या बोल रहे हैं यार, कि, कि बंदा क्या पढ़ा रहा है। जैसे मैं यदि आपको बोलूं कि Cooling Tower में ये परफेक्टली पॉसिबल है कि Cooling Tower में Cooling Tower वाटर का टेम्परेचर तो डाउन हो ही, साथ में एयर का भी टेम्परेचर डाउन हो जाए, तो आप क्या बोलोगे अरे यार ये क्या चल रहा है यहाँ पे। और ये परफेक्टली पॉसिबल है, एटलीस्ट मैं बोल सकता हूँ मैकेनिकल ड्राफ्ट Cooling Tower में ये पॉसिबल है, जहां पे कूलिंग वाटर का टेम्परेचर तो गिरा ही, साथ में एयर का टेम्परेचर भी जब इनलेट से आउटलेट में ठंडा हो जाए, मैंने कूलिंग वाटर भी ठंडा और एयर भी ठंडा और पॉसिबल है। यदि मैं आपको बोलूं कि Cooling Tower में अगर इवन आप सैचुरेटेड एयर भी दे रहे हो ना तब भी कूलिंग होगा, बशर्ते शर्त यह है कि एयर का टेम्परेचर कूलिंग वाटर के टेम्परेचर से कम होना चाहिए। अब क्या है, लोगों को तो अंडरस्टैंडिंग यही रहेगी कि Cooling Tower मतलब इवेपोरेटिव कूलिंग है, मतलब अगर एयर में सैचुरेटेड अगर हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन है तो फिर वो कूलिंग नहीं होगा, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं है, कूलिंग होगा और परफेक्टली कूलिंग हो सकता है।
यदि मैं आपको बोलूं कि Cooling Tower में आप एयर का जो कंडीशंस है, इनिशियल कंडीशन जो है, वो जो एयर जो एंट्री हो रहा है उसका ह्यूमिडिटी और उसका Dry Bulb Temperature से एक्चुअली कोई मतलब ही नहीं है। आपका 100% सैचुरेटेड एयर भी और इवन 30% 20% सैचुरेटेड एयर भी एक जैसा काम करेगा अगर उसका Wet bulb temperature सेम है तो आप क्या बोलोगे? और ये सभी जो बातें मैं बोल रहा हूँ सही है। समझते हैं कैसे, इस वीडियो में समझेंगे, डिटेल में समझेंगे और सब्सिक्वेंट वीडियोस में इस पूरे लेक्चर सीरीज को कंप्लीट करेंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग Cooling Tower के Working Principle को समझेंगे, फिर हम नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे Psychometric Chart को कैसे रीड करते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रीड करना तो सबको आता है, बट वो, वो जो लाइन्स बन रही है उसका ट्रेंड इस तरह से ही क्यों हो रहा है उसको भी समझेंगे, डिटेल में समझेंगे। फिर हम Cooling Tower के पार्ट्स को भी देखेंगे अगले पार्ट में। उसके बाद हम लोग Cooling Tower के टाइप्स के बारे में बात करेंगे, डिफरेंट ड्राफ्ट के टाइप के Cooling towers होते हैं, उसके अलावा काउंटर करंट और आ, आपका ये क्रॉस फ्लो जो Cooling Tower है वो सब में डिफरेंस क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। फिर Cooling Tower के परफॉर्मेंस पैरामीटर के बारे में भी देखेंगे, Cooling Tower की एफिशिएंसी को समझेंगे कब Cooling Tower की एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। अब जैसे मैं आपको बोलूं कि अगर आपको मैं बोलूं कि ठंडी के दिनों में अगर Wet bulb temperature कम हो जा रहा है तो वहाँ Cooling Tower को ऑपरेट करने, Cooling Tower में ऑपरेट करके उसको ठंडा, कूलिंग वाटर को ठंडा करने में ज़्यादा दिक्कत आएगी कंपेयर टू गर्मी के दिनों में, तो आप क्या बोलोगे? और ये फैक्ट है, जहाँ Wet bulb temperature ज़्यादा है वहाँ छोटा ही Cooling Tower डिजाइन करके आप रिक्वायर्ड हीट लोड अचीव कर सकते हो, हीट ड्यूटी अचीव कर सकते हो। जबकि जहाँ कूलिंग एयर का टेम्परेचर बहुत लो है वहाँ पे Cooling Tower बहुत बड़ा बनाना पड़ता है। अब ये सब बहुत काउंटर इंट्यूटिव है, आपका माइंड ब्लो हो जाएगा। मेरा भी ऐसे ही हुआ, मैं कई दिनों से इसको पढ़ रहा हूँ तो भाई ये सब चीजें अरे यार जैसे इंट्यूटिव जो फीलिंग आती है उससे उल्टा ही चल रहा है, लेकिन जब आप इसको कंसेप्ट को समझोगे तो ये सारी बातें सही निकलेंगी। समझते हैं कैसे, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए Cooling Tower बेसिकली मैं जस्ट एक इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। होता क्या आप सबको पता ही है कि बेसिकली पावर प्लांट इंडस्ट्री में, रिफाइनरी में बहुत जगह पे, माने बहुत जगह पे यूज होता है Cooling Tower। और होता क्या है कि हमें पता है कि जो इवन रिफाइनरी में जो भी आपका हीट एक्सचेंजर है, हीट एक्सचेंज के बाद जो फाइनल टेम्परेचर जो चाहिए टैंक के लिए ले जाने के लिए अल्टीमेटली कूलर के थ्रू आता है, जहाँ पे हम लोग जो भी प्रोडक्ट्स है उसको ठंडा करते हैं, या इवन मेन फ्रैक्शनेटर मैंने कॉलम्स के ओवरहेड में आफ्टर एयर कूलर कूल एक वाटर कूलर भी होता है जहाँ से हम डिजायर्ड टेम्परेचर अचीव कर पाते हैं। उसी तरह पावर प्लांट में देखा जाए तो स्टीम जो टरबाइन का आउटलेट जो होता है उसको अल्टीमेटली कंडेंस कराते हैं ताकि वैक्यूम क्रिएट हो पाए, ताकि टरबाइन की जो है एफिशिएंसी बढ़ जाए। और उसके लिए भी वहाँ पे कंडेंसर होता है जहाँ पे कूलिंग वाटर की मदद से स्टीम को कंडेंस कर दिया जाता है। तो कंडेंसर हो या कूलिंग हो, अल्टीमेटली क्या होता है कूलिंग वाटर जो है का टेम्परेचर बढ़ जाता है और उसको फिर ये जो हीट जो गेन किया अल्टीमेटली एटमोस्फेयर में छोड़ना है, तो उसके लिए हम लोगों के पास एक Cooling Tower होता है जहाँ पे हम लोग हॉट वाटर को एज ए स्प्रे नोजल की मदद से स्प्रे में स्मॉल स्मॉल पार्टिकल में तोड़ देते हैं और उसके थ्रू जैसे लगता है बरसात हो रहा है और नीचे से हम एयर देते हैं और एयर की मदद से जब ये डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आता है तो यहाँ पे हीट और मास ट्रांसफर होता है और पानी जो होता है वो ठंडा हो जाता है और एयर जो है अल्टीमेटली आईडी फैन की मदद से बाहर निकल जाता है।
और यहाँ पे जो प्रोसेस है, वो जो प्रोसेस है Cooling Tower का ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है, वो इवेपोरेटिव कूलिंग का है। और सारा जो खेला हो रहा है ना, वो इवेपोरेटिव कूलिंग और जो कन्वेक्टिव कूलिंग में जो डिफरेंस है उसकी वजह से। इसलिए इवेपोरेटिव कूलिंग क्या है उसको समझना बहुत जरूरी है, तभी आप इसकी जो इंट्रिकेट जो बारीक बारीक बातें हैं वो समझ पाएंगे। और इवेपोरेटिव कूलिंग को समझने के लिए wet bulb temperature को समझना बहुत जरूरी है। तो wet bulb temperature सबसे पहले समझते हैं। Wet bulb temperature क्या है इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बहुत पहले बना रखा था, पाँच साल पहले। आप उस वीडियो को देख सकते हैं, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें मैंने बहुत सारे एस्पेक्ट wet bulb temperature को रिलेटेड जो है वो कवर किया था। Wet bulb temperature से लेकर के Psychometric Chart को भी वहाँ पे डिस्कस किया था। उस वीडियो को लोगों ने बहुत पसंद किया था। हो सकता है कि कुछ लोगों ने जैसे कमेंट किया था कि एक बार नहीं दो तीन बार देखने से समझ में आया, लेकिन जब समझ में आया तो मजा आ गया। और आपको इस वीडियो को भी देखने से और सब्सिक्वेंट वीडियोज को देखने में भी वैसे ही मजा आने वाला है, क्योंकि कंसेप्ट क्लियर होने हैं, Myths बस्ट होने हैं। लेकिन आप अगर उस वीडियो को देखना चाहें तो जरूर देख सकते हैं, थोड़ा लंबा वीडियो है, आपको दो तीन बार, मैं खुद उस वीडियो को आठ नौ बार देखा हूँ, आप चाहें तो देख सकते हैं। नहीं तो फिर यहाँ पे मैं फिर से wet bulb temperature को यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ, आप समझिए कि wet bulb temperature होता क्या है और फिर Cooling Tower में उसका एप्लीकेशन कैसे हो रहा है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, अगर हम एक wet bulb temperature को समझने के लिए मान लेते हैं कि ये एयर है और एयर का हमको टेम्परेचर मेजर करना है, और टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम मान लीजिए हम दो थर्मोमीटर यूज कर रहे हैं। एक थर्मोमीटर ऐसा है जिसका बल्ब में हमने कुछ नहीं किया, वो ड्राई है, और दूसरा थर्मोमीटर ऐसा है जिसके बल्ब के ऊपर मैंने रुई से या विक पे पानी भिगो करके उसके ऊपर लगा दिया, और दोनों को एक ही एयर जो फ्लो हो रहा है उसमें हमने ये दोनों थर्मोमीटर को लगा दिया है। और जब टेम्परेचर ये दोनों थर्मोमीटर मेजर कर रहा है तो देखें कि जो Dry Bulb जो वाला जो थर्मोमीटर है वो जो टेम्परेचर मेजर करता है उसको हम लोग dry bulb temperature बोलते हैं, और Wet bulb वाला जो थर्मोमीटर है वो जो मेजर करता है उसको wet bulb temperature कहते हैं। और दोनों को जब देखा गया तो देखा गया कि dry bulb temperature तो ज्यादा है, wet bulb temperature कम है। यहाँ पे कंडीशन ये था, कंडीशन हमने लिया है अनसेचुरेटेड एयर का, इसलिए ऐसा दोनों मेजरमेंट में फर्क आ गया। तो अब पॉइंट ये आ रही है कि ये दोनों थर्मोमीटर एक ही एयर का टेम्परेचर मेजर कर रहा था, हम किसकी सही माने? तो पहली बात तो यह है कि ये समझ लीजिए कि जो Dry Bulb वाला थर्मोमीटर था उसमें हमने कुछ छेड़छाड़ नहीं किया, तो एयर का एक्चुअल टेम्परेचर है वो वो तो dry bulb temperature है, ये यही एक्चुअल टेम्परेचर है। तो फिर ये wet bulb temperature क्या है? जब हमने ये उसके बल्ब को वेट कर दिया था तो इसने टेम्परेचर कम क्यों मेजर किया, ये समझते हैं। तो इसके लिए हम समझने के लिए समझने के लिए हम मान लेते हैं कि ये जो पानी हमने लगाया था उसका टेम्परेचर यानी वाटर का जो टेम्परेचर है वो ज्यादा है एयर के टेम्परेचर से, ये केस ले रहे हैं। और एयर को चूंकि हमने अभी दो कंडीशन माना है, एक ये कंडीशन और दूसरा हम मान लेते हैं एयर अनसेचुरेटेड है। अनसेचुरेटेड है तभी ये ऐसा कंडीशन है कि Dry Bulb और Wet bulb में फर्क है। एनीवे, ये हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, अनसेचुरेटेड एयर ले रहे हैं, और उस केस में चूंकि वाटर का टेम्परेचर जो है एयर के टेम्परेचर से ज्यादा है, इसका मतलब वाटर का जो वेपर प्रेशर है एयर में और एयर तो आपका अनसेचुरेटेड है ही, तो वाटर का जो वेपर प्रेशर है ना, एयर के अंदर जो वाटर का जो पार्शियल प्रेशर है उससे ज्यादा है, यानी vapour pressure of water at T W is greater than partial pressure. मैं यहाँ वेपर प्रेशर को स्टार से देता हूँ, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ, एक सेकेंड, इसको ऐसे लिखता हूँ, हाँ, vapour pressure of water at T W is greater than partial pressure in air, तो partial pressure of water vapour in air at, हाँ, partial pressure of water vapour in air जो है वो ज़्यादा है, तो इसका मतलब मास ट्रांसफर के ग्रेडियंट है, मतलब वाटर को क्या लगेगा कि अरे भाई एयर के अंदर तो पार्शियल, एयर के अंदर जो पार्शियल प्रेशर है वाटर वेपर का, वो वाटर वेपर का पार्शियल प्रेशर जो है एयर के अंदर वो तो भैया अभी कम है, तो हमको क्या है इवेपोरेट होना है, और इवेपोरेट होने के लिए इसको चाहिए हीट, लेकिन हीट जो है वो तो एयर से नहीं जा सकता, एयर का टेम्परेचर तो पानी से कम है, तो अगर एयर का टेम्परेचर पानी से कम है तो फिर कहाँ से हीट जाएगा? तो क्या होता है कि ऐसे केसेस में एयर जो है, वाटर जो है हीट खुद से लेता है और खुद से लेटेंट हीट लेकर के वाटर वेपोराइज होता है, तो खुद से लेटेंट हीट लेकर के वाटर वेपोराइज हो जाता है, तो क्या होता है कि पानी ठंडा होने लगता है। ये खुद से लेटेंट हीट लेने का मतलब क्या हुआ कि एक्चुअली में क्या है कि अगर आपका जो वाटर है उसके कुछ वाटर में डिफरेंट मॉलिक्यूल्स होंगे, सभी मॉलिक्यूल की एनर्जी अलग-अलग होगी, तो कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होंगे जिनकी एनर्जी बहुत हाई होगी, वो आसानी से आप इसके अंदर मॉलिक्यूलर फोर्स को तोड़ करके वो एयर में जा सकता है। तो हायर मॉलिक्यूल वाले, हायर एनर्जी वाले मॉलिक्यूल्स अगर बाहर चले जाएंगे, एयर में चले जाएंगे, तो रिमेनिंग जो मॉलिक्यूल्स होंगे उसके एवरेज काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी, यानी टेम्परेचर कम हो जाएगा। आप समझ गए खुद से हीट लेने का क्या मतलब है कि अगर हायर एनर्जी वाली मॉलिक्यूल्स निकल जा रही है तो ब-, जो बचेंगे उसकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी और टेम्परेचर जो है वो काइनेटिक एनर्जी को रिस्पॉन्ड करता है, माने करस्पॉन्ड करता है, तो जितना ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी उतना ज़्यादा टेम्परेचर, मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी, तो इसलिए टेम्परेचर घट जाती है। तो ऐसे करते करते आप मान लो कि टेम्परेचर पानी का और एयर का सेम हो गया, पानी का एयर का टेम्परेचर सेम हो गया, तब भी जो पानी का जो वेपर प्रेशर है उसके, उससे तो कम ही है एयर के अंदर, एयर के अंदर पार्शियल प्रेशर, वाट, वाटर का जो पार्शियल प्रेशर है एयर के अंदर कमी है, तो फर्दर वेपोराइज होगा। फर्दर वेपोराइज होने के लिए फर्दर हीट खुद से लेगा और इस तरह से इसका टेम्परेचर फर्दर एयर के टेम्परेचर से भी डाउन हो जाएगा, और एयर के टेम्परेचर से डाउन हो जाएगा तो क्या होगा कि अब एयर से जो हीट है, हीट एयर से पानी के अंदर जाने लगेगा और वाटर जो है वेपोराइज होकर के मास जो है वाटर से एयर में ट्रांसफर होने लगेगा। और एक ऐसा, एक कंडीशन ऐसा आएगा कि जो सेंसिबल हीट ट्रांसफर हो रहा है एयर से पानी के अंदर ड्यू टू टेम्परेचर डिफरेंस, वो exactly equal to latent heat required for water vaporisation. तो क्या होगा, एयर वाटर का टेम्परेचर फर्दर कम नहीं होगा, क्योंकि वाटर को वेपोराइज होने के लिए जो हीट चाहिए वो एयर से आने लगे।
तो एक स्टेडी स्टेट आ जाएगा और तब जो टेम्परेचर होगा उसको wet bulb temperature बोलते हैं। देखते हैं क्या लिखा है wet bulb temperature के डेफिनेशन में। Wet bulb temperature is the steady state non equilibrium temperature. Non equilibrium temperature क्यों? इक्विलिब्रियम तो तब टेम्परेचर माना जाता है जब पानी और एयर का टेम्परेचर सेम हो जाता है, बट यहाँ पे सेम नहीं है। तो non equilibrium temperature reached by a small mass of liquid evaporating in a continuous stream of unsaturated vapor gas mixture under adiabatic condition. Adiabatic condition इसलिए मान रहे हैं कि हम नहीं चाहते हैं कि दूसरे जगह से भी कुछ हीट इंटरेक्शन हो, जो भी हीट एयर से पानी में जा रहा है वो पूरा का पूरा यूटिलाइज हो रहा है और कहीं से इधर उधर हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा। तो ये डेफिनेशन है। तो आपको समझ में आ रहा है कि इसका मतलब पानी इवेपोरेट होता रहेगा। कंडीशन क्या है कि पानी इवेपोरेट होता रहेगा तब तक जबकि पानी का जो वेपर प्रेशर है, एयर के अंदर जो पार्शियल प्रेशर है, वो दोनों इक्वेट नहीं हो, तब तक ये इवेपोरेट तो होता रहेगा। अच्छा, कूलिंग की बात की जाए कि कूलिंग कब तक होता रहेगा? जब तक कूलिंग वाटर का यानी सॉरी वाटर का जो टेम्परेचर है, यानी सॉरी वाटर का जो टेम्परेचर है वो जब तक एयर का wet bulb temperature से जब तक ज्यादा है तब तक कूलिंग होता रहेगा, तब तक कूलिंग होता रहेगा। हाँ, एक बार जब वाटर का टेम्परेचर wet bulb temperature के बराबर हो गया तो मास का ट्रांसफर तो होगा लेकिन ये कूलिंग नहीं होगा। तो यहाँ से ये कंसेप्ट समझ में आ गया। और Cooling Tower के लिए भी यही सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। Cooling Tower में कूलिंग वाटर का टेम्परेचर जब तक एयर के wet bulb temperature से ज्यादा है तो कूलिंग होगा, चाहे जो कंडीशन हो एयर की, भले सैचुरेटेड हो कोई बात नहीं, अनसैचुरेटेड हो कोई बात नहीं, dry bulb temperature उसका जो हो कोई बात नहीं, उसका wet bulb temperature से अगर कूलिंग वाटर का टेम्परेचर ज्यादा है तो वाटर इवेपोरेट होगा और वो ठंडा होगा। अगर wet bulb temperature से कूलिंग वाटर का टेम्परेचर कम है तो वो फर्दर ठंडा नहीं होगा, उल्टा एयर से वो गर्म होकर के अल्टीमेटली wet bulb temperature पे आ जाएगा स्टेडी स्टेट में। तो यहाँ पे जो हमने डेफिनेशन जो ये डिफाइन करते समय हमने दो कंडीशन लगाई थी, अनसैचुरेटेड की और दूसरा एक कंडीशन लगाई थी कि पानी का टेम्परेचर एयर के टेम्परेचर से ज्यादा है। अब हम दूसरा केस लेते हैं कि मान लो कि ये दोनों कंडीशन नहीं है, दूसरा केस में पानी का कंडीशन टेम्परेचर एयर के टेम्परेचर से कम है, तब क्या होगा? तो तब भी मैं बोलूंगा तब भी इवेपोरेट होगा क्योंकि मास का ट्रांसफर का ग्रेडियंट है। हाँ, अगर एयर का वाटर का टेम्परेचर जो है एयर के wet bulb temperature के बराबर हो गया तो फर्दर वो कूलिंग नहीं होगा, लेकिन इवेपोरेट तो होगा। अच्छा, अगर पूछा जाए कि कितना एयर कूलिंग वाटर का टेम्परेचर रहे कि ये इवेपोरेशन बंद ना हो, तो वो बोलेंगे dew point temperature. तो जब पानी का टेम्परेचर एयर के dew point temperature के बराबर हो जाए तब इवेपोरेशन बंद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जब एयर का dew point temperature होता है तो वो क्या बोलता है कि उस टेम्परेचर पे एयर का dew point, मतलब देखो आप, मैं आपको एक जस्ट कंसेप्ट बताता हूँ। relative humidity जो होता है वो partial pressure is equal to divided by vapour pressure.
of water vapour, ये relative humidity बताता है, बताता है कि एयर सैचुरेशन से कितना दूर है। तो देखो अगर आप टेम्परेचर कम करते हो तो वाटर का वेपर प्रेशर कम होता है, तो टेम्परेचर कम करते करते एक टेम्परेचर ऐसा आएगा जब वहां पे वाटर का वेपर प्रेशर जो है वो पार्स एयर के अंदर जो अभी पार्शियल प्रेशर है वो बराबर हो जाए तो हंड्रेड परसेंट सैचुरेटेड हो जाएगा और उस टेम्परेचर को dew point temperature बोलते हैं। मान लो कि एक पानी, एक एयर है और उसके अंदर ह्यूमिडिटी है, उसने आपने फिक्स कर रखा है, बस उसको आप ठंडा करते जा रहे हैं, तो एक टेम्परेचर ऐसा आएगा जहां पे वाटर के अंदर जो पार्शियल प्रेशर है उस टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग वेपर प्रेशर के बराबर हो जाएगा, उसको dew point temperature बोलते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब अगर पानी का टेम्परेचर dew point temperature के बराबर है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो वेपर प्रेशर है उतना ही प्रेशर पार्शियल प्रेशर एयर के अंदर ऑलरेडी है, तो अब मास ट्रांसफर नहीं होगा, ये तो पक्का है। तो रिगार्डिंग मास ट्रांसफर लिमिट क्या है कि आपका पानी का टेम्परेचर वे dew point temperature के बराबर हो जाए तो मास ट्रांसफर नहीं होगा, नहीं तो मास ट्रांसफर होता रहेगा। और हीट और, और कूलिंग के लिए लिमिट क्या है कि wet bulb temperature से पानी का टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए तो कूलिंग होता रहेगा। तो इवन अगर ये मैंने एक कंडीशन लगाया कि ये, ये पानी का टेम्परेचर मैंने बोला था कि वेट, एयर के टेम्परेचर से ज्यादा है, इवन अगर कम भी है बट dew point temperature से ज्यादा है तो इवेपोरेशन होता रहेगा। उसी तरह जो ये दूसरा कंडीशन था अनसैचुरेटेड का, इवन अगर सैचुरेटेड एयर ले लें, सैचुरेटेड एयर ले लें तब भी कूलिंग होगा अगर एयर, वाटर का टेम्परेचर एयर के टेम्परेचर से ज्यादा है तो। तो आप बोलोगे कि भाई कूलिंग कैसे होगा, इवेपोरेटिव कूलिंग कैसे होगा, एयर तो ऑलरेडी सैचुरेटेड है। तो होगा क्या कि पानी जो है इवेपोरेट तो होना है क्योंकि मास ट्रांसफर ग्रेडियंट है, पानी का वेपर प्रेशर एयर के अंदर जो वाटर का पार्शियल प्रेशर है वो उससे वाटर का पार्शियल प्रेशर और या फिर वाटर का वेपर प्रेशर जो बोले एयर के अंदर जो है उससे तो ज्यादा है क्योंकि पानी का टेम्परेचर एयर के टेम्परेचर से ज्यादा है। तो क्या है, मास ट्रांसफर ग्रेडियंट है, उसको इवेपोरेट तो होना है और एयर के अंदर कैपेबिलिटी नहीं है वाटर को लेने के लिए। तो क्या होगा, जितना इवेपोरेट होगा उतना ही कंडेंस हो जाएगा, लेकिन ये इवेपोरेट होकर के कूल होकर के अल्टीमेटली स्टीडी स्टेट में wet bulb temperature ही आना है। तो ये कंसेप्ट समझने से, ये पूरा कंसेप्ट अगर आपने अच्छे से समझा होगा तो एक चीज एकदम क्लियर हो गया है कि कूलिंग वाटर का टेम्परेचर अगर एयर के wet bulb temperature से ज्यादा है तो कूलिंग होगा ही होगा, चाहे कोई कंडीशन लगा दो। इनफैक्ट अगर यहाँ पे तो मैं कंटिन्यूअस स्ट्रीम की बात किया था, अगर नॉन कंटिन्यूअस स्ट्रीम या, यानी पानी तो बहुत थोड़ा है और ये, ये आपका जो है एयर जो है बहुत ज़्यादा है और कंटिन्यूअसली जा रहा है, तो यानी एयर के टेम्परेचर में कोई फर्क नहीं आ रहा है, एयर की टेम्परेचर फिक्स है, ह्यूमिडिटी में भी कुछ फर्क नहीं आ रहा। लेकिन अगर मान लो कूलिंग वाटर के केस बदले जिसमें पानी का भी फ्लो बहुत ज़्यादा है और एयर का फ्लो मतलब कंपेरेबल है, तो उसमें क्या होगा, अगर एयर, एयर जो है सैचुरेटेड हो तो क्या होगा, पानी जो है एक पानी और का टेम्परेचर सैचुरेटेड एयर से अगर ज़्यादा है तो क्या होगा, पानी हीट ट्रांसफर करके एयर का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ाएगा और एयर अल्टीमेटली थोड़ा अनसैचुरेट हो जाएगा। और दूसरी बात की ये जो मास ट्रांसफर ग्रेडियंट की वजह से वो कूलिंग होता ही रहेगा जब तक कि wet bulb temperature से कूलिंग वाटर का टेम्परेचर ज़्यादा हो।
तो आशा करता हूँ ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो हमें क्या समझ में आया कि Cooling Tower में जो कूलिंग होने के लिए जो, आ, जो ड्राइविंग फोर्स है, कूलिंग का ड्राइविंग फोर्स है वो क्या है, डेल्टा टी, और वो क्या है, cooling water temperature minus air का wet bulb temperature, wet bulb temperature of air, ये। और जब तक ये ग्रेडियंट है तब तक हीट का ट्रांस, तब तक ये कूलिंग वाटर, अ, ठंडा होता रहेगा। एयर और वाटर की कंडीशन, एयर की कंडीशन चाहे कुछ भी हो, एयर की कंडीशन चाहे कुछ भी हो, चाहे अगर एयर कंप्लीटली सैचुरेटेड हो तो भी कूलिंग होगा, या फिर एयर अगर बहुत अनसैचुरेटेड हो और पानी का टेम्परेचर wet bulb temperature से कम हो तो उस केस में ये डेल्टा टी चूंकि ड्राइविंग फोर्स नहीं है तो उस केस में पानी तो इवेपोरेट तो होते रहेगा बट कूलिंग कुछ नहीं होगा। मान लीजिए कूलिंग वाटर का टेम्परेचर dew point temperature से तो ज़्यादा है बट wet bulb temperature से कम है, तो वो हीट एयर से लेती रहेगी, इवेपोरेट होती रहेगी बट कूलिंग कुछ नहीं होगा, क्योंकि ड्राइविंग फोर्स जो है वो cooling water temperature minus wet bulb temperature वहाँ पे नेगेटिव है, और ड्राइविंग फोर्स नेगेटिव होने की वजह से कूलिंग बिल्कुल नहीं होगा और इवेपोरेशन लॉस होता रहेगा। और इवेपोरेटिव कूलिंग और कन्वेक्टिव कूलिंग का डिफरेंस समझिएगा कि क्या है। यहाँ पे एक चीज मैं जो बोल रहा हूँ वो समझिए क्या डिफरेंस। तो डिफरेंस क्या है ये देखिए, इसको डिफरेंस देखने के लिए आप, मैं एक Cooling Tower का एग्जांपल यहाँ जहाँ पे एयर इंटर कर रहा है और उस एयर का जो Dry Bulb temperature है वो 30 डिग्री सेल्सियस है, wet bulb temperature जो है 24 डिग्री सेल्सियस है, कूलिंग वाटर इंटर हो रहा है हॉट कूलिंग वाटर 45 डिग्री सेल्सियस पे और निकल रहा है 29 डिग्री सेल्सियस पे। यानी कूलिंग वाटर ठंडा हो जा रहा है 45 डिग्री सेल्सियस से 29 डिग्री सेल्सियस पे, जबकि एयर जो इंटर हो रहा है 30 डिग्री सेल्सियस पे। और ये खासियत है इवेपोरेटिव कूलिंग का। देखिए कन्वेक्टिव कूलिंग में ये कभी भी पॉसिबल नहीं कि जो कोल्ड जिससे आप कूलिंग कर रहे हो उसके टेम्परेचर से भी लोअर टेम्परेचर तक हॉट फ्लूइड को ठंडा कर किया जा सके। ये इसका टेम्परेचर लिमिट रहता है। अगर कन्वेक्टिव कूलिंग होता है ना तो 30 डिग्री सेल्सियस से तो नीचे ठंडा कर ही नहीं सकते। लेकिन चूंकि इवेपोरेटिव कूलिंग है और इवेपोरेटिव कूलिंग में लिमिट जो है इसके Dry Bulb temperature से डिसाइड नहीं होता है, wet bulb temperature से डिसाइड होता है। इसका मतलब ये अप टू 24 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जा सकता है। ऑब्वियसली वो अप्रोच जीरो होना बहुत मुश्किल है, बहुत बड़ा Cooling Tower मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्टेजेस लगाने पड़ेंगे, तो मतलब 25-26 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा कर सकते हैं। ये इवेपोरेटिव कूलिंग का खासियत है। और अगर आपने ये समझ लिया तो ये भी आप आसानी से समझ पाओगे कि मान लो ये 29 डिग्री सेल्सियस की जगह मान लो 26 डिग्री सेल्सियस पे ही आपका आ रहा है और वाटर, अ, एयर का wet bulb temperature 24 degree Celsius है, Dry Bulb temperature मान लो 35 डिग्री सेल्सियस है, ऐसे इंटर हो रहा है तो क्या होगा, एयर का टेम्परेचर पानी के टेम्परेचर से यहाँ पे क्या है कि ज़्यादा है, तो इसलिए हीट का जो ट्रांसफर होगा एयर से पानी में होगा, तो एयर ठंडा होगा।
एयर यहाँ पे ठंडा होगा। अब मान लो एयर का मास फ्लो रेट इतना सफिशिएंट ज्यादा था कि एयर का टेम्परेचर में बहुत डिफरेंस नहीं आया, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि यहाँ से आउटलेट में जाते जाते भी वो हो सकता है thirty three, thirty two, two degree Celsius तक रह जाए, मतलब एयर भी ठंडा हो सकता है। इसको मैं जब इसका, उम, Psychometric Chart पे इस पे देखेंगे तो और भी अच्छे से क्लियर होगा कि ये क्वाइट पॉसिबल है कि हम एयर को फर्दर थोड़ा ठंडा क्या कर सकते हैं, इवन, अ, अगर हम एयर का फ्लो रेट बहुत ज़्यादा रखेंगे तो। इसको हम और भी अच्छे से समझेंगे आगे, बट यहाँ पे आपको इस चीज़ समझ में आ रहा है कि एयर का टेम्परेचर पानी के टेम्परेचर से ज़्यादा हो सकता है, तो उसका सेंसिबली ट्रांसफर होने की वजह से एयर ठंडा होगा। और आप बोलोगे कि फिर एयर ठंडा होते, अ, ठंडा होने से, अ, ये जो हीट ट्रांसफर हो रहा है, तो एयर जो है वो ठंडा हुआ, मान लो 32 डिग्री सेल्सियस हुआ, अब पानी का टेम्परेचर ऊपर जो है 32 डिग्री, तो अल्टीमेटली आगे चल के हीटिंग होगा। तो मान लो हीटिंग कूलिंग मिला करके हो सकता है कि आउटलेट में ये टेम्परेचर ज़्यादा हो निकले या कम भी निकले, दोनों हो सकता है। ये एयर के फ्लो रेट पर डिपेंड करता है। एयर का फ्लो रेट बहुत ज़्यादा होगा तो ये ठंडा होकर के भी निकल, निकलता है, निकल सकता है, निकल भी, निकलता भी है, ठीक है। अभी ये जो हमने कंसेप्ट सीखा था, सीखा है, इसी को हम लोग Psychometric Chart पे भी देख सकते हैं। Psychometric Chart पे हम मान लीजिए यही कंडीशन लेते हैं, जो यहाँ पे ये जो लाइन है ना, ये वाली wet bulb temperature की लाइन है, ये आप इसको ध्यान रखिएगा, ये wet bulb temperature कैसे आता है इसके बारे में हम नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे। हम Psychometric Chart को डिटेल में समझेंगे नेक्स्ट पार्ट में। अभी के लिए आप समझिए कि wet bulb की, ये wet bulb temperature की लाइन है और ये स्ट्रेट लाइन जो है ये वर्टिकल स्ट्रेट लाइन या dry bulb temperature की लाइन है। तो एयर को हम मान लेते हैं 30 डिग्री सेल्सियस पर ले लेते हैं और wet bulb temperature 20 degree Celsius में ले लेते हैं, तो ये पॉइंट इसका है। और एक चीज मैं आपको बोलना भूल गया था कि Cooling Tower में जो आउटलेट एयर होता है वो ऑलवेज सैचुरेटेड होता है, एयर सैचुरेट होकर बाहर निकलता है। तो इसका मतलब ये इनलेट कंडीशन हो गई और आउटलेट कंडीशन, आउटलेट कंडीशन मान लीजिए अगर सैचुरेट होकर के बाहर निकल रहा है और ये मान लीजिए आउटलेट कंडीशन है, सैचुरेट होकर के बाहर निकल रहा है, चाहे हम यहाँ पे मान लेते हैं ये इसकी आउटलेट कंडीशंस। तो इसका मतलब Cooling Tower में एयर का जो प्रोफाइल हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ऐसे वो करते करते उसका सैचुरेशन भी बढ़ा और थोड़ा बहुत। तो यहाँ पे देखो अगर ऐसे प्रोफाइल हो रहा है तो आप क्या देख रहे हो, wet bulb dry bulb temperature से इसका फाइनल टेम्परेचर जो है वो कम हो गया है, ये इसका dry bulb temperature आएगा आउटलेट में। ये ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी जा सकता है, depending on the flow rate. तो उस समय आउटलेट टेम्परेचर जो है वो थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, या फिर depending on outlet conditions, depending on outlet conditions ये ऐसे भी जा सकता है कि ये यहाँ पे हो इसका आउटलेट कंडीशन, तो उस केस में इसका आउटलेट ये आउटलेट टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा हो, लेकिन एक चीज़ देख रहे हो यहाँ पे कूलिंग एयर का टेम्परेचर में बहुत फर्क नहीं पड़ रहा है। और ये सारे डिस्कशन हम लोग मैकेनिकल ड्राफ्ट Cooling Tower के बारे में बात कर रहे हैं। natural draft cooling tower में और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा चीज़ें, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर चेंज होने के से एयर की फ्लो रेट भी चेंज हो जाती है, तो वेरिएबल बहुत ज़्यादा हो जाएगा। उतना डीप अभी डीप में हम जा नहीं रहे। अभी natural draft cooling tower जिसमें एयर का फ्लो रेट हम फिक्स कर रखे हैं, उसके केस में हम इस तरह का डिस्कशन कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम दिखाना चाहते हैं एक चीज़ कि अगर एयर की ह्यूमिडिटी, जो एयर जो घुस रहा है उसकी ह्यूमिडिटी और या फिर Dry Bulb temperature इस तरह से चेंज हो कि Wet bulb temperature में कुछ फर्क नहीं हो, तो Cooling Tower के परफॉर्मेंस में कोई चेंज नहीं आएगा। कहने का मतलब क्या है कि अगर आउटलेट में हमको यहीं पे जाना था और हमारा इनिशियल कंडीशन ये था, और दूसरा कंडीशन हम ये मान लेते हैं कि temperature dry bulb temperature entry का जो है वो बढ़ गया और ह्यूमिडिटी घट गया, इस तरह से घटा कि Wet bulb temperature सेम रह गया, तो Cooling Tower के परफॉर्मेंस में कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो फर्क किस में पड़ेगा? इवेपोरेशन में फर्क पड़ेगा। मतलब पानी में ज्यादा इवेपोरेट होगा, ह्यूमिडिटी में तो चेंज, एयर के अंदर ह्यूमिडिटी में चेंज बहुत ज्यादा हुआ, यानी एयर आप ज्यादा अनसैचुरेटेड डालोगे और Wet bulb temperature में कुछ फर्क नहीं करोगे तो क्या होगा कि इवेपोरेशन लॉस तो ज्यादा होगा, लेकिन आपका परफॉर्मेंस में कुछ चेंज नहीं होगा, क्योंकि Wet bulb temperature आपने चेंज नहीं किया। उसी तरह अगर आप पानी को ज्यादा सैचुरेटेड रखोगे तो इवेपोरेशन लॉस तो कम होगा, बट परफॉर्मेंस में भी कुछ फर्क नहीं होगा जब तक कि Wet bulb temperature सेम हो। ठीक है, तो ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इसको हम लोग आप नहीं देख समझ पाए हैं तो इस वीडियो को आप दो तीन बार देखिए जरूर। सबसीक्वेंट स्लाइड में Psychometric Chart जब पढ़ेंगे तो और भी इसको गहराई से समझेंगे, ये सारे लाइंस क्या होते हैं एग्जैक्टली इसको अच्छे से समझेंगे तभी जाके क्लियर होगा। तो इसको नेक्स्ट पार्ट में हम लोग इसको और भी गहराई से समझेंगे। एक और बात मैंने जो बोली थी कि कूलिंग, आ, ये जो ठंडी के दिनों में Wet bulb temperature अगर मान लीजिए कम हो जा रहा है तो Wet bulb temperature कम होने की वजह से भी आपका ये Cooling Tower का परफॉर्मेंस में फर्क होता है। जितना लोअर Wet bulb temperature पे जाएगा आ, उतना ज़्यादा Cooling Tower को हार्ड वर्क करना पड़ता है, और जितना हायर टेम्परेचर पर जाता है Cooling Tower इजीली वर्क करता है। ये सारे कंसेप्ट हम लोग सबसीक्वेंट वीडियोज में देखेंगे। तो अभी के इस वीडियो को यहीं स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग Psychometric Chart को डिटेल में समझेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.